दोस्तों, आज के ये जो वीडियो है टोटल दो पार्ट में होगा और दोनों पार्ट में मैं आप लोगों को भारत के दो महत्वपूर्ण डिफेंस डेवलपमेंट के बारे में बताऊंगा, जिनमें सबसे पहला पार्ट है brahmos-NG और brahmos extended range missile को लेके। दोस्तों, भारत फिलहाल इन दोनों मिसाइलों के ऊपर ही काम कर रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक साल 2023 तक शायद ये दोनों मिसाइल तैयार हो जाए। जबकि वीडियो के आखिरी हिस्सा असल में भारत को मिला हुआ एक बड़े ऑर्डर को लेके है, जहां पे बताया जा रहा है कि भारत को Pinaka multi barrel rocket launcher को लेके एक महत्वपूर्ण और काफी बड़ा ऑर्डर मिला है। तो दोस्तों, इन दोनों विषयों के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो सब सबको पता ही होगा कि भारत और रशिया के द्वारा साल 1989 में ब्रह्मोस मिसाइलों को निर्माण करने को लेकर काम शुरू किया गया और साल 2001 में इसमें भारत और रशिया को पहला सक्सेस मिला। ब्रह्मोस असल में दोनों देशों की तरफ से ज्वाइंटली डेवलप किया हुआ एक supersonic antiship land attack cruise missile है, जिसका इस्तेमाल भारत के आर्म फोर्सेस की तरफ से तो किया जा ही रहा है, साथ में हाल ही में ही फिलीपीन की तरफ से भी इन मिसाइलों को खरीदा गया है। दोस्तों, इन मिसाइलों का इस्तेमाल Indian army, navy, air force तीनों के ही बेड़े में है और मिसाइलों के लैंड अटैक, एंटीशिप और एयर लॉन्च तीनों ही वेरिएंट है। दोस्तों, ब्रह्मोस मिसाइल को दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन क्रूज मिसाइल कहा जाता है और इसका रफ्तार भी सुपरसोनिक है। इन मिसाइलों के वार से अपने आप को बचाना जहां पे मुश्किल है, तो वहीं पे मिसाइलों के जो क्षमता है ये अपने आप में ही काफी आगे है। हालांकि दोस्तों, ब्रह्मोस मिसाइलों के सक्सेस को देखते हुए बीते 20 सालों में ब्रह्मोस मिसाइलों को काफी बदलाव भी गया है और पहले के मिसाइलों के मुकाबले में अब जिन मिसाइलों को भारत के द्वारा निर्माण किया जाता है उसमें काफी एडवांसमेंट भी आया है। ब्रह्मोस मिसाइलों के रेंज को भी बढ़ाया गया है, ब्रह्मोस मिसाइलों के प्लेटफॉर्मों में भी तब्दीली किया गया और उसके एयर लॉन्च वर्जनों को भी इंडियन एयरफोर्स के सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। पर दोस्तों, इसके साथ साथ ब्रह्मोस मिसाइलों के कुछ अन्य वेरिएंटों को भी तैयार ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से किया जा रहा है। और दोस्तों, इन मिसाइलों में सबसे प्रमुख है brahmos-NG, मतलब नेक्स्ट जनरेशन के ब्रह्मोस मिसाइल, जिसे कि ब्रह्मोस मिनी भी कहा जाता है। हालांकि इसके अलावा ब्रह्मोस मिसाइलों के रेंज को बढ़ा के एक एक्सटेंडेड रेंज ब्रह्मोस मिसाइल को भी निर्माण किया जा रहा है और रिपोर्ट में अब दावा किया जा रहा है कि ये जो दोनों मिसाइल है ये साल 2023 तक तैयार हो जाएगा और साल 2023 के बाद से इसका ट्रायल भी शुरू कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से ब्रह्मोस मिसाइलों के जो ताकत है उसे और एनहांस करते हुए ब्रह्मोस एक्सटेंडेड मिसाइलों को निर्माण किया जा रहा है। दोस्तों, ये जो मिसाइल है ये केवल मात्र ब्रह्मोस के जो करंट वेरिएंट है उससे रेंज में ही आगे नहीं होगा, बल्कि बताया जा रहा है कि इसका रफ्तार भी करंट ब्रह्मोस मिसाइलों के मुकाबले में काफी अधिक होगा। आप सबको पता ही होगा कि जब ब्रह्मोस मिसाइलों को पहली बार डेवलप किया गया था तब भारत एमटीसीआर मतलब मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम के मेंबर नहीं था, जिस वजह से रशिया भारत के साथ मिलकर 300 किलोमीटर से अधिक रेंज वाले मिसाइलों का निर्माण नहीं कर सकता था। हालांकि इस कारण से ब्रह्मोस मिसाइलों को जब तैयार किया गया था तब इसका रेंज 290 किलोमीटर रखा गया था, लेकिन इसका जो रफ्तार है वो करीब करीब Mach 3 है। पर एमटीसीआर के मेंबर बनने के बाद रशिया के साथ मिलकर भारत की तरफ से जो मिसाइलों का डेवलपमेंट किया गया है इसका रेंज भी बढ़ाना पॉसिबल हो गया और उसके बाद दोस्तों इसके एक्सटेंडेड रेंज वेरिएंटों को तैयार किया गया जो कि 450 किलोमीटर के रेंज तक टारगेटों को निशाना बना सकता है। पर ब्रह्मोस एक्सटेंडेड जो फिलहाल अंडर डेवलप्ड है, मतलब जिसका निर्माण का काम ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से किया जा रहा है, बताया जा रहा है कि यह मिसाइल 450 किलोमीटर नहीं बल्कि इससे भी अधिक रेंज वाले मिसाइल होगा, मतलब करीब करीब 800 किलोमीटर के रेंज तक टारगेट को निशाना बना सकेगा। हालांकि जो पहले के ब्रह्मोस मिसाइलों का रफ्तार माक थ्री था, उससे बढ़ा के इन मिसाइलों का रफ्तार भी Mach 4.5 तक किया जाएगा, मतलब पहले के मुकाबले में और 50% इन मिसाइलों का रफ्तार अधिक हो जाएगा। हालांकि दोस्तों इसे आप नियर हाइपरसोनिक मिसाइल भी कह सकते हैं, क्योंकि माक फाइव के रफ्तार तक पहुंचने से मिसाइल सुपरसोनिक से हाइपरसोनिक बन जाता है, तो वहीं पे इसका रफ्तार Mach 4.5 मतलब हाइपरसोनिक से थोड़ा ही कम होगा। दोस्तों बताया यह भी जा रहा है कि ब्रह्मोस एक्सटेंडेड को असल में इंडियन एयरफोर्स के लिए भी एक्सटेंड किया जाएगा, मतलब इसका एयर लॉन्च वेरिएंट को भी तैयार किया जाएगा जो इंडियन एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों के द्वारा इस्तेमाल किया जा सके। हालांकि इन मिसाइलों को ही इस्तेमाल करके बताया जा रहा है कि एयरफोर्स के लिए एक फोर्स मल्टीप्लेयर का भी तैयारी किया जा सकता है, जो बेसिकली एवैक्स एरियल रिफ्यूलर जैसे एयरक्राफ्टों को लंबे दूरी से मार सकेगा और अपने क्षेत्र के अंदर ही रह के दुश्मन के क्षेत्र के अंदर उड़ने वाले इस तरीके के एयरक्राफ्टों को टारगेट बनाने का क्षमता इन मिसाइलों के द्वारा इंडियन एयरफोर्स में शामिल होगा। हालांकि दोस्तों जो दूसरा मिसाइल मतलब brahmos-NG, जिसे कि ब्रह्मोस नेक्स्ट जनरेशन या फिर कहे तो ब्रह्मोस मिनी कहा जाता है, उसे लेकर भी बताया जा रहा है कि यह असल में करंट ब्रह्मोस मिसाइलों के एक छोटा संस्करण या फिर कहे तो छोटा वेरिएंट होगा जो करंट ब्रह्मोस मिसाइलों के मुकाबले में आधा वजन का होगा। मतलब दोस्तों करंट ब्रह्मोस मिसाइल जहां पे ढाई से तीन टन वजनी है, तो वहीं पे बताया जा रहा है कि ब्रह्मोस मिनी या नेक्स्ट जनरेशन के ब्रह्मोस मिसाइल असल में डेढ़ टन वजन का होगा, जबकि इसका रफ्तार और रेंज करंट ब्रह्मोस मिसाइलों के ही बराबर का होगा। इन मिसाइलों के डेवलपमेंट भी असल में एयरफोर्स के लिए ही किया जा रहा है। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल जो ब्रह्मोस ए या फिर कहे तो एयर लॉन्च ब्रह्मोस मिसाइल है, ये इतना भारी है कि इसका इस्तेमाल केवल मात्र सुखोई थर्टी एमकेआई जैसे बड़े आकार के एयरक्राफ्टों के द्वारा ही किया जा सकता है। वैसे तो दोस्तों ढाई टन के पेलोड को कैरी करने वाले कई सारे एयरक्राफ्ट इंडियन एयरफोर्स के पास है, लेकिन इन एयरक्राफ्टों के पास ऐसे सिंगल पेलॉन्स या फिर कहे तो हार्ड पॉइंट नहीं है जहां पे ऐसे मिसाइलों को लगाया जा सके। इस कारण ब्रह्मोस मिसाइलों के नेक्स्ट जनरेशन वेरिएंट को छोटे आकार में बनाया जा रहा है ताकि इंडियन एयरफोर्स के अन्य एयरक्राफ्ट जैसे कि तेजस या फिर कहे तो राफेल भी ब्रह्मोस मिसाइलों से इक्विप्ड हो सके। दोस्तों नेक्स्ट जनरेशन के ब्रह्मोस मिसाइल असल में इंडियन एयरफोर्स के जो स्ट्राइक कैपेबिलिटी है उसे और बढ़ाएगा और हवा से जमीन में दागे जाने वाले इन मिसाइलों के बदौलत इंडियन एयरफोर्स के जो दुश्मन के टेरिटरी के अंदर घुस के वार करने का क्षमता है उसमें भी बढ़ोतरी होगा। दोस्तों बताया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स के जो फ्यूचर एयरक्राफ्ट है, चाहे वो twin engine deck based fighter aircraft या एएमसीए, सब में brahmos-NG का इस्तेमाल होगा और इन मिसाइलों को भी भारत की तरफ से एक्सपोर्ट किया जा सकता है। वहीं पे दोस्तों ये छोटे आकार के होने के कारण इसका इस्तेमाल छोटे आकार के सबमरीनों में भी किया जा सकता है और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इसके एक सबमरीन लॉन्च वेरिएंट भी हो सकता है जो इंडिया के भविष्य के सबमरीनों में लगे। हालांकि दोस्तों इसके अलावा ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से ब्रह्मोस टू के मतलब हाइपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइलों के लेके भी काम किया जा रहा है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि आने वाले चार से पांच सालों के अंदर ये जो ब्रह्मोस टू के मिसाइल है इसे तैयार कर लिया जाएगा और उसका ट्रायल शुरू होगा। हालांकि उससे पहले ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से brahmos-NG और ब्रह्मोस एक्सटेंडेड के ऊपर काम किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द ऐसे ताकतवर मिसाइलों से आर्म फोर्सेस को लैस किया जा सके। दोस्तों चलिए अब जानते हैं वीडियो के दूसरे अपडेट मतलब भारत को Pinaka मिसाइलों को लेकर मिला हुआ ऑर्डर के बारे में। तो दोस्तों कुछ मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि भारत को हाल ही में Pinaka multi barrel rocket launcher सिस्टमों को लेकर एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है। बेसिकली ये दावा यूरेशियन टाइम्स के एक रिपोर्ट में किया गया है और साथ साथ बताया जा रहा है कि असल में ये जो ऑर्डर है ये Armenia की तरफ से दिया गया। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि defence research and development organisation की तरफ से डेवलप किया हुआ Pinaka multi barrel rocket लॉन्चरों को लेकर Armenia की तरफ से एक ऑर्डर दिया गया है और ये ऑर्डर संभावित 2000 करोड़ रुपया का है। हालांकि इसमें केवल मात्र Pinaka multi barrel rocket launcher system ही शामिल नहीं है, बल्कि इसके अलावा भारत से और भी कुछ हथियारों को Armenia के तरफ से खरीदा जा रहा है। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ऐसा कोई पहला बार नहीं है जब Armenia के द्वारा भारत से ऐसे किसी हथियारों को परचेस किया जा रहा हो। हालांकि इससे पहले Armenia के द्वारा साल 2020 में भारत से साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर के लागत से स्वाति वेपन लोकेटिंग राडारों को खरीदा गया है, जबकि इस बार जो 2000 करोड़ रुपए के ऑर्डर का बात कहा जा रहा है दोस्तों, इसमें Pinaka multi barrel rocket launcher सिस्टमों के अलावा भारत की तरफ से बनाया हुआ एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों का भी जिक्र है। हालांकि दोस्तों ये साफ नहीं हुआ है कि Pinaka मिसाइलों के कौन से वेरिएंट को Armenia की तरफ से खरीदने का इरादा जताया गया है और कितने संख्या में Armenia को भारत की तरफ से Pinaka multi barrel rocket launcher सिस्टमों का सप्लाई किया जाएगा। पर दोस्तों ये जो ऑर्डर है ये भारत के लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत इससे जहां पे वैश्विक हथियारों के मार्केट में अपने कदम को मजबूत कर सकेगा, तो वहीं पे ये जो Pinaka मिसाइल है इसे लेके भारत का यह सब पहला ऑर्डर है। हालांकि दोस्तों Armenia को लेकर बताया जा रहा है कि इस तरीके के हथियारों का आवश्यकता Armenia को काफी अधिक मात्रा में है, क्योंकि साल 2020 में Armenia और Azerbaijan के बीच में जो लड़ाई शुरू हुआ था उसके बाद से ही Armenia अपने आप को तैयार कर रहा था कि आने वाले समय में ऐसे लड़ाई में Armenia को बड़ा नुकसान ना हो। दोस्तों Armenia और Azerbaijan के लड़ाई में करीब करीब साढ़े छह हजार के आसपास सैनिकों के मारे जाने का खबर भी है और ये भी बताया जाता है कि इसमें Azerbaijan को जहां पे फायदा हुआ और एक तरीके से Armenia के टेरिटरी के ऊपर Azerbaijan के द्वारा कब्जा करने में सफलता मिला, तो वहीं पे इस फायदे के बाद Azerbaijan की तरफ से फिर से ऐसा ही प्रयास किया जा सकता है। ऐसे में Armenia अपने बेड़े को ऐसे हथियारों से लैस करना चाहता है जो एक तरीके से Armenia के पक्ष में हो और Armenia और Azerbaijan के लड़ाई के दरमियान Armenia को नुकसान से बचा सके। Pinaka multi barrel rocket launcher system एक तरीके का ऐसा हथियार है जिसका इस्तेमाल करके लंबे दूरी से आर्टिलरी के जैसे ताबड़तोड़ रॉकेटों से हमला किया जा सकता है और एक तरीके से कहे तो बड़े लड़ाई के क्षेत्र के ऊपर काफी बुरी तरीके से इफेक्ट डाला जा सकता है। दोस्तों Pinaka multi barrel rocket launcher सिस्टमों को असल में भारत के द्वारा 1986 से डिजाइन और डेवलप करना शुरू किया गया था और मिसाइलों को तैयार करने के बाद इसका इस्तेमाल पहली बार कारगिल के लड़ाई के दरमियान किया गया। कारगिल के लड़ाई में ये जो मिसाइल है या फिर कहे तो रॉकेट लॉन्चर सिस्टम है, ये सक्सेसफुली अपने भूमिका को निभाया और पहाड़ के चोटियों में छुपे हुए कई सारे दुश्मनों को तबाह भी किया था। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2014 तक भारत के द्वारा करीबन 5000 ऐसे सिस्टमों को अपने बेड़े में जहां पे शामिल किया गया, तो वहीं पे साल 2019 में इसके अपग्रेडेड वर्जन को भी टेस्ट फायर किया गया था जो 90 किलोमीटर के रेंज तक टारगेटों को निशाना बना सकता है। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक अब तक भारत के द्वारा Pinaka के कई सारे वेरिएंटों को तैयार किया जा चुका है, जिनमें Pinaka mark one 37.5 kilometre range वाला मिसाइल है, तो वहीं पे Pinaka mark one enhance 45 kilometre range वाला मिसाइल है। Pinaka मार्क टू 60 किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है, तो वहीं पे गाइडेड Pinaka 75 किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है जो अंडर डेवलपमेंट है। इसके एक E R R one twenty two millimetre variant का भी टेस्टिंग चल रहा है जो 40 किलोमीटर रेंज वाले छोटे कैलिबर का हथियार है। मार्क टू ई आर मतलब एक्सटेंडेड रेंज वेरिएंट को भी टेस्ट किया जा रहा है जो 90 किलोमीटर रेंज वाला है, जबकि इसके मार्क थ्री वेरिएंट जो कि अंडर डेवलपमेंट है ये 120 किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है। दोस्तों ये जो Pinaka रॉकेट है इसके अलग अलग वेरिएंटों को अगर देखा जाए तो इसका लंबाई 2.91 मीटर से लेके 5.17 मीटर है और इसका डायमीटर 122 मिलीमीटर से लेके 214 मिलीमीटर है। बेसिक Pinaka का डायमीटर 214 मिलीमीटर का है और इसके ई आर वर्जन ने केवल मात्र 122 मिलीमीटर का है। दोस्तों ये 12 बैरल वाला रॉकेट लॉन्चर सिस्टम है जो ट्रक के ऊपर माउंट किया जाता है। ये 55 डिग्री के ऊंचाई तक जा सकता है और 90 डिग्री तक इधर उधर घूम भी सकता है। दोस्तों Pinaka रॉकेट के अगर एक बैटरी को देखा जाए तो इसमें हर एक लॉन्चर में जहाँ पे 12 रॉकेट रहता है तो वहीं पे एक बैटरी में बहत्तर रॉकेट रहता है और इन रॉकेटों को केवल मात्र चौवालीस सेकंड में दागा जा सकता है। रॉकेटों में 100 किलोग्राम से लेकर 250 किलोग्राम तक वॉरहेड रहता है और ये पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ टारगेटों को निशाना बना सकता है। Pinaka रॉकेटों को इस्तेमाल करने के लिए जो ट्रक का इस्तेमाल किया जाता है ये 800 किलोमीटर रेंज का है और रिपोर्ट के मुताबिक ये जो ट्रक है 80 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से आगे बढ़ सकता है। हालांकि दोस्तों इसके अलावा Pinaka रॉकेटों की रफ्तार भी Mach 4.7 है, जिस वजह से इसे एयर डिफेंस सिस्टमों के द्वारा रोक पाना काफी मुश्किल है। हालांकि ऐसे एयर डिफेंस सिस्टम केवल मात्र इसराइल के पास है जो रॉकेट आर्टिलरी को रोकने में सक्षम है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।